इसमें बहुत ही सुंदर कलर आया है और ये देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं अरबी के पत्तों के पकौड़े। इसके लिए मैंने लिया है 10 अरबी के पत्ते, 1 कप बेसन, आधा नींबू, 1 चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट, नमक स्वादानुसार, लाल मिर्ची, गरम मसाला और हल्दी। साथ में हम लेंगे पानी डो तैयार करने के लिए। साथ ही इंग्रेडिएंट की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी। इसके लिए सबसे पहले अरबी के पत्तों को हम बारीक बारीक चॉप करेंगे। अरबी के पत्तों को चॉप करने के लिए मैंने सब पत्तों को एक साथ इकट्ठा कर लिया है। अब हम इसको एक साथ फोल्ड करके चॉप करेंगे। आप चाहें तो इसको चक्कू से भी कर सकते हैं। ये अरबी के पत्तों को हमने बारीक चॉप कर लिया है। ये देखिए, ये बिल्कुल बारीक है। आप चाहें तो और भी फाइन इसको कर सकते हैं। अब इसको हम एक बॉल में निकाल लेंगे। पत्तों को हमने एक बॉल में निकाल लिया है। अब हम बेसन का घोल तैयार करेंगे। मिक्सिंग बाउल में हम डालेंगे बेसन 1 कप। इसमें डालेंगे नमक, थोड़ी सी लाल मिर्ची, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ी सी हल्दी। साथ में मिलाएंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और ये नींबू का पानी। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे। पानी एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा ही हम डालेंगे क्योंकि इसके लिए हमें बहुत गाढ़ा घोल चाहिए होगा। ये घोल बनकर तैयार हो गया है। इसको हमने ज़्यादा पतला नहीं रखा है, ये गाढ़ा ही है। अब इसमें ये पत्ते हम मिक्स करेंगे। ये अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। ये देखिए, ये इतना गाढ़ा रहेगा, इसको हमें पतला नहीं रखना है। ये मिक्स तैयार हो गया है। अब हम पकौड़े तलने के लिए तेल गरम करेंगे। तेल गरम हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पकौड़े का मिक्स डालेंगे। एक बार में कढ़ाई में जितने आएंगे उतनी ही डालेंगे। अभी हमें इसको छेड़ना नहीं है, ये तल के अपने आप ऊपर आएंगे थोड़े और नीचे से थोड़े से सिक जाएंगे, उसके बाद इसको टर्न करेंगे। ये पकौड़े तैर कर अपने आप ऊपर आ गए हैं और ये नीचे से सिक भी गए हैं। अब हम इसको टर्न करेंगे। ये देखिए, अच्छे से गोल्डन हो गए हैं नीचे से।
अब इसी तरह से दूसरी साइड से भी हम इसको अच्छे से तलने देंगे। पकोड़े दोनों साइड से तलकर तैयार हो गए हैं। इन सबको मैं निकाल लेती हूँ और इसी तरह बाकी भी तल के तैयार कर लूंगी। सभी पकोड़े तलकर तैयार हो गए हैं। इसमें बहुत ही सुंदर कलर आया है और ये देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं। इसमें खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है क्योंकि इसमें हमने लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करिए। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। Thank you.